सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करने वाले हैं आज के वीडियो को। अपडेट वीडियो है और अपडेट के बारे में आज हम बात करेंगे एक स्टॉक अपडेट के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो होने वाला है। एंड मैं कहीं पर भी कोई भी कॉल टिप रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, इस बात का भी आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। सबसे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना ताकि लगातार आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहे। आप इससे भी एक बेहतर काम कर सकते हो, ये काम तो करो ही, इसके साथ एक और काम कर सकते हो, सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करो। दोनों चैनल्स पे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस आते हैं, क्या इंपॉर्टेंस है आगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और इसके साथ ही जो भी लाइव मार्केट में होता रहता है, मार्केट में जो भी हो रहा है उसका अपडेट आपको कहाँ मिलेगा, लाइव मार्केट में अपडेट मिलता है आपको टेलीग्राम चैनल पे, इसको डेफिनेटली आप ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे मैंने देखो अपडेट भी किया है, mid caps and small caps are looking more volatile. और इसके साथ यहाँ पे मैंने लिखा है कि निफ्टी जो है डे लो टच कर चुका, आ, कब मैंने लिखा है वो भी आप देख सकते हो। सब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो मैंने आपको नालको बताया था उसमें आ, क्या चल रहा है, स्टॉक कैसा परफॉर्म कर रहा है, सब यहाँ पे आपको अपडेट मिलता है। टेलीग्राम चैनल के साथ आप ट्विटर हैंडल में भी जो है ज्वाइन हो सकते हो, मतलब फॉलो कर सकते हो। यहाँ पर भी लगातार मैं अपडेट करता रहता हूँ, H D F C bank का ए डी आर कैसा था कैसा नहीं था, सब कुछ। ओके, सो इन दोनों का लिंक्स आपको जो है यहाँ पे नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। इसके साथ ही आप जो है यहाँ पे अबाउट सेक्शन में जा करके भी लिंक्स में यहाँ पे देख सकते हो, लगातार आपको जो है यहाँ पे मिलता रहेगा। तो दोनों में से कहीं से भी जाओ, लेकिन ज़रूर से ज्वाइन करना। आज हम बात करने वाले हैं CONFIDENCE PETROLEUM के बारे में, लेकिन उस उसके ऊपर बात स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा व्यू देना चाहता हूँ, मार्केट का व्यू। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे निफ्टी में हमें ऑब्वियसली ऑल टाइम हाई देखने मिला, लेकिन उसके साथ हमें जो है यहाँ पे जो है एक बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न हमें देखने मिला है। और अगर आप बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न का मतलब आपको पता होगा तो सिंपल है, यहाँ पे एक छोटे से अप ट्रेंड के बाद बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न मतलब ये डाउन ट्रेंड को इंडिकेट कर रहा है, मतलब मार्केट नेगेटिविटी शो कर रहा है। और यहाँ पे अपसाइड जो आ रहा था मोमेंटम वो भी कुछ हद तक आप मान सकते हो ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। इसके साथ ही अगर आप और भी इंडेक्स देखोगे, जैसे हमारा स्मॉल कैप इंडेक्स है, अगर आप स्मॉल कैप इंडेक्स भी चेक करोगे तो आपको वैसा ही कुछ दिखेगा। यहाँ पे एक बड़ी बड़ा सा रेड कैंडल है, ठीक है, बिग रेड कैंडल, जो कि नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज को ब्रेक डाउन कर रहा है। अगर आप, अगर नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज ब्रेक होता है तो ये एक अच्छी बात नहीं होती है और इसका मतलब नेगेटिविटी फैल रहा है। पहले भी इसने जो है ब्रेक किया था, उसके बाद काफ़ी नीचे गया था, लेकिन उसके बाद यहाँ पे थोड़े दिन बाद ही ये ऊपर आ गया, लेकिन काफ़ी नीचे गया था। तो यस, थोड़ा बहुत नेगेटिविटी दिख रहा है। और ख़ास तौर पे यहाँ पे जब अप ट्रेंड था उसके बाद जब यहाँ पे दो तीन रेड कैंडल्स के साथ जो है इसने ब्रेक किया है, इसका मतलब यहाँ पे मोमेंटम कुछ हद तक जो है अब और ख़राब हो रहा है। अगर आप मिड कैप देखोगे इसमें भी सेम सिनेरियो है mid caps and small caps में, एंड फर्दर थोड़ी बहुत गिरावट की एक्सपेक्टेशन है। अगर आप देखोगे यहाँ पर भी तो ये एक टाइप ऑफ लेवल था, ठीक है, जोन था, एंड यहाँ से जो है इसको रेजिस्टेंस मिल रहा था, लेकिन आज एक बिग रेड कैंडल के साथ नाइन डेज के मूविंग एवरेज के नीचे आकर के क्लोज हुआ है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत बियरिशनेस मार्केट में हमें देखने को मिल सकता है एंड जो mid cap and small cap stock है वो डिस्टर्ब्ड रह सकते हैं। मैं आपको अपडेट करता रहूँगा टेलीग्राम एंड ट्विटर पे, तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना। हम बात करने वाले हैं CONFIDENCE PETROLEUM के बारे में, जिसके बारे में हमने अपने सेकंड चैनल पे आज ही सुबह बात किया हुआ है, तो ज़रूर से इस वीडियो को चाहो जा करके देख सकते हो। इसके साथ मैंने जो है आ, आ, मैं अपलोड करूँगा, कब करूँगा, कल सुबह। कौन सा वीडियो, तो रेन इंडस्ट्रीज़ का अपडेट वीडियो आने वाला है, कहाँ पे यंग स्क्रीनर पे, स्क्रीनर पे आने वाला है कल सुबह, तो इसके लिए भी आप ज़रूर से इसको सब्सक्राइब कर लेना। CONFIDENCE PETROLEUM के बारे में बात करते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो क्लियर आपको यहाँ पे दिख रहा है कि एक लेवल था, ब्रेकआउट हुआ, ये एक जो है ट्रेंड लाइन था जहाँ से रेजिस्टेंस आ रहा था। मैं जूम आउट करूँगा आपको पता चलेगा, देख सकते हो एक ट्रेंड लाइन था जहाँ से लगातार यहाँ पे रेजिस्टेंस आ रहा था, लेकिन वो लेवल ब्रेक हो गया। ब्रेक होने के बाद, दोनों लेवल्स ब्रेक होने के बाद क्या होता है, रिटेस्ट। अगर रिटेस्ट करता है तो एक बहुत अच्छा कंफर्मेशन मिलता है। मैंने आपको बताया था कि अगर रिटेस्ट करेगा, क्योंकि ये स्टॉप लॉस बहुत बड़ा स्टॉप लॉस है, अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगभग 14.84, 15% का स्टॉप लॉस है, बहुत बड़ा स्टॉप लॉस है। तो अगर नीचे ये रिटेस्ट करने आएगा तो स्टॉप लॉस कम होगा, मैंने बताया था। तो जहाँ तक ये आया है उसको अगर देखें तो 12% का स्टॉप लॉस हो चुका है। मुझे लगता है कि आगे आने वाले टाइम में थोड़ा बहुत करेक्शन हमें देखने मिलेगा एंड इस जोन के बीच में स्टॉक हमें देखने को मिल सकता है, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। इसके साथ चांसेस ये भी है कि स्टॉक हमें यहाँ पर भी इस जोन के पास भी देखने मिल जाए, क्योंकि ये रेजिस्टेंस का लेवल था जिसको ब्रेक होने के बाद ही एक अच्छा मोमेंटम आया था, तो यहाँ पर भी हमें देखने मिल सकता है। तो इस केस में हमारा जो एसएल है वो और भी छोटा होता जाएगा एंड ऑब्वियसली अगर एसएल छोटा हो रहा है तो एक बहुत पॉजिटिव बात है। तो यहाँ पे मुझे लगता है काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो इसे ज़रूर से वॉच लिस्ट में रखना चाहिए। सवाल ये आता है कि uh, अभी क्या करना चाहिए, तो uh, देखो क्या करना है आपको ये मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन मैं क्या सोच रहा हूँ ये मैं आपको थोड़ा बहुत बता सकता हूँ। मुझे ये लग रहा है कि थोड़ी बहुत गिरावट बाकी है, तो मैं अभी सिर्फ और सिर्फ वेट करूँगा इसके गिरावट होने का। जैसे ही मुझे लग गया कि, कि हाँ बॉटम अप फॉर्म हो रहा है, तो मैं यहाँ पे आपको वीडियो बना के बता दूंगा, टेलीग्राम पे लाइव मार्केट में अपडेट कर दूंगा कि हाँ मुझे लगता है बॉटम बन चुका है, अब यहाँ से और नीचे जाने की उम्मीद नहीं है। सब कुछ मैं आपको अपडेट कर दूंगा, तो इसके लिए ज़रूर से सब्सक्राइब, लाइक, ज्वाइन सब कर देना। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर से दोस्तों में शेयर भी करना। मिलते हैं किसी और वीडियो में। खास तौर पे आपको ध्यान रखना है कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। Bye bye and thanks for watching. जय हिंद।